कुछ समोसा क्रिटिक्स, समोसा खाकर रिव्यू देने वाले चाटुकार बोल रहे थे डंकी के रिलीज होने से पहले कि ये डंकी तो पठान का रिकॉर्ड तोड़ देगी, जवान का रिकॉर्ड तोड़ देगी, गदर टू का रिकॉर्ड तोड़ देगी, एनिमल का रिकॉर्ड तोड़ देगी, सबका रिकॉर्ड तोड़ के हजार करोड़ रुपए कमाएगी। कुछ तो कह रहे थे कि बाहुबली टू का रिकॉर्ड भी तोड़ देगी। <laughs> लेकिन अब जो कलेक्शन सामने आया है वो बहुत ज्यादा हैरान कर देने वाली है। छह दिनों में इस फिल्म ने 140 करोड़ रुपए कमा लिए। पहले दिन उनतीस, दूसरे दिन 20, तीसरे दिन 25, चौथे दिन 30, पांचवें दिन 24 और छठवें दिन 10 करोड़, यानी कि टोटल हो गया 140 करोड़ रुपए। बताओ कहाँ टूटा पठान का रिकॉर्ड, कहाँ टूटा जवान का रिकॉर्ड। और रिकॉर्ड की बात करें तो ये फिल्म शाहरुख खान की इस साल की सबसे कम कमाई करने वाली फिल्म बन चुकी है और राजकुमार हिरानी की पिछले 10 सालों में सबसे कम कमाई करने वाली फिल्म भी ये बन चुकी है। आपको बता दूं कि 2018 में राजकुमार हिरानी की आखिरी फिल्म आई थी जिसका नाम था संजू। उस फिल्म ने पहले छह दिनों में 186 करोड़ रुपए कमाए थे, आज से पांच साल पहले 2018 में। और डंकी ने अपने पहले छह दिनों में 140 करोड़ रुपए कमाए, 40 करोड़ रुपए कम कमाए मतलब संजू के मुकाबले अपने पहले छह दिनों में। और बात करें 2014 में आई फिल्म पीके की, आज से करीब 10 साल पहले, 9 साल पहले, तो पीके ने अपने पहले छह दिनों में एक सौ छप्पन करोड़ रुपए कमाए थे और डंकी ने 140 कमाए अपने पहले छह दिनों में, यानी कि 16 करोड़ रुपए कम आज से 10 साल पुरानी फिल्म पीके ने। अब आप सोचिए, तो आप देख लीजिए कि कितनी बड़ी फ्लॉप साबित हुई है डंकी बॉक्स ऑफिस के मुकाबले में। और ना ही सिर्फ बॉक्स ऑफिस की, अगर बात करें रिव्यूज की, वर्ड ऑफ माउथ की, तो उसमें भी इस फिल्म को काफी ज्यादा मिक्स्ड रिव्यू मिले हैं। कुछ लोगों को जो बहुत ज्यादा कट्टर फैन है उनको तो भाई फिल्म पसंद आएगी ही आएगी, लेकिन जो एक नॉर्मल ऑडियंस है, जो एक डिसेंट ऑडियंस है, एक नॉर्मल आम आम आदमी है, उसको ये फिल्म खासा पसंद नहीं आई है। इसीलिए तो रिपीट जो होता है कि अगर आपकी फिल्म को लंबा चलना है बॉक्स ऑफिस पर, तो उसके लिए वर्ड ऑफ माउथ होना चाहिए, फिल्म रिपीट करके लोग देखें, बार बार थिएटर आए, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। तभी तो कलेक्शन ट्यूसडे को सीधा गिर के 10 करोड़ रुपए पहुंच गए हैं, 10 करोड़ रुपए। और वेंसडे को तो ये सिंगल डिजिट में भी आ सकता है, पूरे पूरे चांस है। तो वो जो समोसा क्रिटिक्स है वो अपने बिल में घुस चुके हैं, उटपटांग बातें करे जा रहे हैं, बिना सर पैर की बातें कर रहे हैं कि बजट इतना है, इतने कमा लिए, ये राइट्स आ गए, वर्ल्ड वाइड घुसा दिया, ग्रॉस घुसा दिया, नेट घुसा दिया। अरे भाई क्यों बेवकूफ़ बना रहे हो लोगों को, क्यों बना रहे हो बेवकूफ़? सच्चाई बोलो ना, एक्सेप्ट करो कि फिल्म नहीं चली। और अब बात कर रहे हो क्लैश की, सलार ने अपने पहले पांच दिनों में 280 करोड़ रुपए कमाए हैं और डंकी ने अपने पहले छह दिनों में 140 कमाए, यानी कि आधा।
आधा कलेक्शन है और वो भी एक दिन एक्स्ट्रा मिला है डंकी को, उसके बावजूद भी। तो कोई कंपैरिजन नहीं है भाई, रेस से बिल्कुल बाहर हो चुकी है। ये बात मैंने रिव्यू देने के बाद ही बता दी थी। जब मैंने डंकी देखी थी और जब मैंने सलार देखी थी तो मैं देख के ही मैंने बता दिया था पहले ही कि डंकी जितना कमाएगी सलार उससे दुगना कमाएगी, और आज वो बात सच साबित हो रही है। जाके मेरी पुरानी वीडियो देख लेना जो मैंने डाली थी 21 दिसंबर को और 22 दिसंबर को, जाके देख लेना। मैंने कहा था कि सलार जितना कमाएगी डंकी उसका आधा ही कमा पाएगी, और ऐसा ही हो रहा है और ऐसा ही होगा। डंकी का लाइफ टाइम कलेक्शन कितना रहेगा? मुझे लगता है कि 220 करोड़ तक जाएगा। 250 करोड़ पहुंचना मुश्किल है, और अगर 250 पहुंच जाता है तो अच्छी बात है, लेकिन मुझे लगता नहीं कि पहुंच पाएगी डंकी वहां तक। तो एक बार फिर मैंने कहा था आपको कि प्रशांत नील किंग ऑफ क्लैश है। प्रशांत नील वही शख्स है जिन्होंने K G F one, K G F two, Salaar part one बनाई है। के जी एफ वन का क्लैश हुआ था जीरो के साथ, के जी एफ वन जीत गई, जीरो हार गई। के जी एफ टू का क्लैश हुआ था बीस्ट के साथ, बीस्ट हार गई, के जी एफ टू जीत गई। सलार का क्लैश हुआ है डंकी के साथ, सलार जीत गई, डंकी हार गई। तो भैया प्रशांत नील की फिल्मों के आगे क्लैश करने से बचे, चाहे वो कोई भी हो, बड़े से बड़ा धुरंधर क्यों ना हो, प्रशांत नील की फिल्मों के आगे क्लैश करने से बचे। और अगर फिल्म प्रभास की हो तो बिल्कुल ही बचे, क्योंकि प्रभास के पास तो ऑलरेडी रिकॉर्ड है 4 बार 100 करोड़ से ऊपर ओपनिंग देने का फिल्म की। बाकी आप मुझे बताओ आपकी क्या राय है, आपको क्या लगता है कि आपको कौन सी फिल्म अच्छी लगी, डंकी या सलार? जो भी आपकी राय हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। बाकी कोई शिकायत या कोई सुझाव देना तो आप मुझे Instagram पर भी मैसेज कर सकते हैं। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।